हेलो my lovely students, इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट द self Ionization या फिर Autoionization Of Water. Okay, और साथ ही हम पढ़ेंगे अबाउट द Kw जो होता है Ionic Product Of Water या फिर जिसे कहते हैं ionization constant of the water. तो देखो, सबसे पहले Self Ionization या फिर Autoionization का मतलब क्या होता है। इनका मतलब होता है कि खुद से ही जो आयंस में प्रोड्यूस हो सके, मतलब जिसे आयन में प्रोड्यूस करने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं होती, खुद ही ये अपने में मॉलिक्यूल को लाइट करते हैं और ये आयंस प्रोड्यूस कर देते हैं। ठीक है, इसका मतलब हो गया Self Ionization, खुद ही आयनाइज्ड हो रहे हैं, और Autoionization का भी मतलब वही होता है। तो वाटर के केस में देखते हैं, फर्स्टली डेफिनेशन देखते हैं, reaction in which it is a chemical reaction basically in which two water molecules react and produce equal amount of H positive ion, या फिर H positive ion होगा या फिर H3O positive भी कहते हैं, हाइड्रोनियम आयन होगा, दोनों सेम चीज़ है। ठीक है, एंड और साथ में कौन सा आयन बनेगा, OH नेगेटिव आयन बनेगा, जिसे कहते हैं हाइड्रोक्साइड आयन। ये दोनों आयन इक्वल अमाउंट में बनेंगे जब वाटर के दो मॉलिक्यूल आपस में रिएक्ट करेंगे और वो कोलाइड करके ये वाले आयंस देंगे। This is known as the Autoionization और Self Ionization. तो अगर इसकी रिएक्शन लिखनी हो तो दो वाटर मॉलिक्यूल आपको लेने पड़ेंगे, दो वाटर मॉलिक्यूल आपने लिए, ठीक है, यहाँ पर ये ले लिया, और this is a reversible reaction, तो हम यहाँ पे equilibrium का साइन लगाएंगे। तो इसमें क्या होता है, दो वाटर मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड कर जाते हैं, दे विल कोलाइड। ओके, इसमें कोलिजन होगा, आपस में कोलाइड करेंगे और वैसे ही ये दो आयंस बनाएंगे। यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ H3O positive plus यहाँ पे OH नेगेटिव आयन बनाएगा। Now this is the hydroxide, जो कि ऊपर लिखा है हाइड्रोक्साइड, जो कि क्या होता है, आइड है, तो इसका मतलब क्या है, नेगेटिव चार्ज, ठीक है, नेगेटिव आयन है। H3O positive क्या हुआ, हाइड्रोनियम आयन। आपको पता है EM जहाँ पर यूज़ होता है दैट मीन्स वहाँ श्योरली पॉजिटिव साइन है, नेगेटिव होता है वहाँ पे आइड यूज़ होता है। ओके, तो ये क्या हो गया, this is the hydronium, this is the hydronium ion. Okay, यहाँ तक क्लियर है आपका। अब देखो बेसिकली क्या होता है, अभी मैं बताऊंगी इसमें किस तरह से ये आयन बना है, पर उससे पहले ये समझ लो, this is very important that कि water is a very weak electrolyte. ठीक है, वीक इलेक्ट्रोलाइट का मतलब क्या है कि जब वो आयंस में टूटेगा, इन दोनों आयंस में टूटेगा तो वो कम टूटेगा। ठीक है, अब कहते हैं कि वाटर है यहाँ पे ले लो आप, ठीक है, वाटर में से कुछ अमाउंट ही वाटर का, कुछ मॉलिक्यूल ही वाटर के इन आयंस में जाएंगे और इन आयंस की जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो बहुत ही कम होगी। ऐसा क्यों हो रहा है, because water is a weak electrolyte, so it will ionize, partially ionize करेगा, means very small amount of H positive and OH negative ions will form. और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो ये H positive hydronium ion और हाइड्रोक्साइड आयन दो आयंस बनते हैं, वो क्या होते हैं, उनके अमाउंट इक्वल होते हैं, वो इक्वल अमाउंट में इक्वल कॉन्सेंट्रेशंस में बनते हैं।
Now what happens, suppose एक बीकर में आपके पास वाटर मॉलिक्यूल है, ओके, तो इसमें क्या होता है, देखो बाहर से तो आपने कोई नहीं दिया, ठीक है, तो Self Ionization का मतलब, Autoionization का मतलब यही है कि ये खुद ही अपने दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ, अपने ही जो दूसरे मॉलिक्यूल्स है उसके साथ टकरा के ये आयंस देगा, उसको बाहर से किसी की ज़रूरत नहीं होती। जैसे कि सपोज़ यहाँ पर एक वाटर का मॉलिक्यूल मैंने बना दिया एंड आपको पता है यहाँ पर मैंने इस तरह से एक वाटर का मॉलिक्यूल बना दिया, तो you know that कि यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होने की वजह से डेल्टा नेगेटिव आएगा, डेल्टा पॉजिटिव आएगा। तो ये क्या होता है, यहाँ से क्या करता है, ये जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या करता है, यहाँ से H पॉजिटिव आयन को ले लेता है, ठीक है, यहाँ से H पॉजिटिव आयन को ले लेता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसमें से एक जो मॉलिक्यूल होगा वाटर का वो H पॉजिटिव इसको देगा और ये एक्सेप्ट करेगा। अब देखो उसी चीज़ को मैं बताने जा रही हूँ कि ये सब चीज़ें कैसे होती हैं। नाउ अब यहाँ पर देखना कि यहाँ पर सपोज़ हमने यहाँ पे O एक H इस तरह से वाटर मॉलिक्यूल लगा दिया। आपको पता है यहाँ पर डेल्टा नेगेटिव है, डेल्टा पॉजिटिव है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखो ऑक्सीजन की ज़्यादा है, तो ये शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ को ले जाएगा, उसकी वजह से इसके बाद पार्शियल नेगेटिव आ गया और जिससे लिया है उसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव आ गया। ऑन द अदर हैंड जो बीकर में आपके पास और other molecules of the water पड़े थे वो एक्शन में आ जाएंगे। अब ये क्या करेंगे, ऑब्वियसली यहाँ पे भी डेल्टा नेगेटिव है, मतलब ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये क्या करेंगे कि यहाँ से ये H पॉजिटिव को ले लेंगे। क्योंकि H पॉजिटिव को क्यों लिया, क्योंकि यहाँ के जो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है वो ऑक्सीजन अपनी तरफ खींच रहा था, तो यहाँ से ये H पॉजिटिव लूज हो गया और H पॉजिटिव इसने खींच लिया। तो आपके पास यहाँ पर क्या बना, आपके पास यहाँ पर बना, यहाँ पर देखो ये H पॉजिटिव तो इसके साथ चले गया, तो ये क्या बना, H कितने हैं, वन टू एंड थ्री हाइड्रोजन है, एच थ्री एंड एक ऑक्सीजन है O एंड उस पर आएगा पॉजिटिव, ठीक है, एक ये आयन बन गया। और दूसरा ऑन द अदर हैंड कि H पॉजिटिव तो यहाँ से इसने ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा आयन बच गया, सोनली यहाँ पर ओ एच नेगेटिव बच गया, there will be O H negative. इसका मतलब क्या हुआ कि एक यहाँ से क्या हुआ, ये H प्लस डोनर हुआ, डोनेट करा इसने, ठीक है, एक मॉलिक्यूल ने क्या किया, H पॉजिटिव का डोनेट करा और इसने क्या किया, H पॉजिटिव का एक्सेप्ट करा, ठीक है। यही होगा इसमें आयनाइजेशन रिएक्शन में कि एक, एक आप H पॉजिटिव देगा, एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल H पॉजिटिव लेगा, इसी की वजह से ये वाले हमारे पास आयन बनते हैं। This is called the self ionization reaction, auto ionization reaction. Now comes to this कि Kw के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ वाटर, ठीक है। अब मैं एक ही वाटर लिख रही हूँ आपको समझाने के लिए। H positive plus O H negative ions मैंने लिख लिए, ये लिक्विड में है, ये एक्वस एंड ये एक्वस फॉर्म में है। ओके ना क्या होता है जो आपको पता है equilibrium कांस्टेंट जो के सी होता है वो क्या होता है, प्रोडक्ट, ठीक है। प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन, जो प्रोडक्ट वाली साइड है स्पीशीज उनकी कॉन्सेंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोडक्ट साइड इज दिस, ठीक है। K C equals to product क्या है यहाँ पर, H positive, and these boxes are denoted as the concentration. Okay, now OH negative यहाँ पर आ गया एंड और रिएक्टेंट में क्या है यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल आ गया। ओके, अब यहाँ पर देखो क्या चीज़ होती है, ये इधर को चला जाएगा, ठीक है। It will go with the K C because अभी मैं बताती हूँ ये क्यों हुआ। यहाँ पे, यहाँ पे लिख लो के सी और यहाँ पे वाटर आ गया एंड यहाँ पे equals to H positive and O H negative आ गया। नाउ जो ये H पॉजिटिव है, ध्यान से देखना, दिस H पॉजिटिव इसका क्या है, ये जो वाटर है, जो वाटर है हमारा, जो वाटर है is present, is present at constant, at constant concentration, ठीक है। कॉन्सेंट्रेशन मीन्स क्या हुआ, मीन्स, मीन्स क्या हुआ, no change, no no significant change, ठीक है, significant, no significant change in, change in concentration of, concentration of water. देखो अब मैं ये क्या बोल रही हूँ, आपको मैंने बताया था, देखो बहुत इंटरेस्टिंग है ये, मैंने आपको बताया था कि जो वाटर होता है, water is a weak electrolyte. Weak electrolyte का मतलब क्या होता है कि कुछ अमाउंट ऑफ जो वाटर के मॉलिक्यूल्स है इसमें से कुछ अमाउंट के ही आपके आयनाइज करेंगे और बाकी जो मेजॉरिटी ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन है वो एज इट इज़ आपके वाटर के ही फॉर्म में रहेगी, वो आपके आयन नहीं बनाएगी। तभी तो यहाँ पे equilibrium का साइन होता है कि जैसे ही ये बनते हैं वैसे ही ये क्लब करके साथ में मिलके वापस वाटर दे देते हैं, ठीक है। तो कुछ कम अमाउंट, बहुत ही कम अमाउंट जो वाटर है वो आयनाइज करता है, ठीक है। अब ये बहुत कम, अगर, अगर ये बहुत कम अमाउंट अगर आयनाइज करेगा वाटर, ठीक है, तो यहाँ पे इसकी कॉन्सेंट्रेशन पे बहुत कम फ़र्क आएगा। जो पहले कॉन्सेंट्रेशन थी वैसे ही रहेगी क्योंकि बहुत कम अमाउंट आगे आयनाइज हुआ है। तो इसका मतलब जो ये वाटर की यहाँ कॉन्सेंट्रेशन होगी, वाटर का जो अमाउंट होगा वो ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहेगा थ्रू आउट ऑल दिस कैलकुलेशंस, ठीक है। तो ये भी कांस्टेंट है, आपको पता है। तो यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि वाटर में ज़्यादा चेंज नहीं आ रहा, ये भी कांस्टेंट रहेगा, तो हम कांस्टेंट एंड कांस्टेंट को साथ में लिख लेंगे, तो ये हुआ, ठीक है। नाउ अब ध्यान से देखना, now K C and K W, ये क्या हो जाएगा, के सी एंड वाटर क्या हो जाएगा, के डब्ल्यू, ये हो जाएगा के डब्ल्यू, कौन सा, के सी एंड जो वाटर हुआ इसको नया एक कांस्टेंट दे दिया हमने, this is known as the K W. Okay, now ये किसके इक्वल है, ये है H पॉजिटिव की कॉन्सेंट्रेशन एंड OH की नेगेटिव की कॉन्सेंट्रेशन। तो हमें यहाँ से क्या मिला, we will get Kw, Kw, okay, we will get the Kw is equal to H positive की concentration and साथ में multiplied by OH negative की concentration. Now this Kw, Kw क्या है यहाँ पे, यहाँ पे ionic product, ionic product of water, ठीक है, Ionic Product Of Water है या फिर आयनाइजेशन कांस्टेंट ऑफ वाटर है, ठीक है। अब इम्पोर्टेंट एक और चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं, at 25 degree Celsius room temperature पे क्या हो जाती है, के डब्ल्यू के हमने वैल्यू देखा है कि क्या होती है, ये 1.0 point zero into ten raise to power minus fourteen, इसकी ये वैल्यू हो जाएगी, याद रखना ये हमने देखी है। और बस ये क्या होती है, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है, टेम्परेचर के साथ इसकी वैल्यू डिफरेंट होती है, तभी हमने यहाँ पे रूम टेम्परेचर की बात करी है कि इसकी वैल्यू इतनी होती है, ठीक है। तो इसका मतलब वाटर ऑफ जो हमारा Ionic Product Of Water है उसकी वैल्यू हमें स्टैंडर्ड यहाँ तक इतनी मिल गई। देखो इस वीडियो में आपका पूरा का पूरा ये हम डिटेल में करेंगे, तभी मैं कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ रही हूँ। Now calculating H positive O H negative की कॉन्सेंट्रेशन हम कैसे निकालेंगे अगर हमें के डब्ल्यू पता चल गया है यहाँ पर। सो हम लिखेंगे we know that कि जो के डब्ल्यू था हमारा वो हमने निकाल दिया, वो हमें पता है, ठीक है, one point zero into ten raise to power minus fourteen, और जो कि के और के डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, इक्वल टू वो किसके है, H positive and O H negative ion की कॉन्सेंट्रेशन। तो हमने एक ही इक्वेशन में ये वाला, अ, ये वाला इक्वेशन भी लिख ली, ये भी लिख ली कि ये सारे इक्वल है। ओके, अब हमने आपको पढ़ाया था कि जो ये, अ, जो ये आयंस बनते हैं ये इक्वल अमाउंट में बनते हैं, ठीक है, इक्वल अमाउंट में बनते हैं। तो जो H पॉजिटिव आयन की कॉन्सेंट्रेशन है और OH नेगेटिव आयन की कॉन्सेंट्रेशन है वो इक्वल होती है। तो सपोज हमने यहाँ पे H positive OH नेगेटिव की जगह H पॉजिटिव लिख लिया, यहाँ पे OH की जगह हम H पॉजिटिव लिख सकते हैं, तो H पॉजिटिव OH की जगह हमने H पॉजिटिव लिख लिया, तो H पॉजिटिव का स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से अंडर रूट आएगा तो 14 का हाफ करोगे तो 7 आ जाएगा मोल पर लीटर, इसलिए H पॉजिटिव की कॉन्सेंट्रेशन आई हमारे पास 1 into ten raise to power minus seven mole per litre at, वो भी to be very specific at the two twenty five degree Celsius. और वैसे ही अगर हमें निकालना हो, डिराइव करना हो तो कैसे कर सकते हो, वैसे तो आपको पता चल गया है कि, अ, H पॉजिटिव और OH नेगेटिव की कॉन्सेंट्रेशन इक्वल है, तो अगर H पॉजिटिव की इतनी है तो OH नेगेटिव की भी इतनी होगी। फिर भी अगर आपको करना है तो आप ऐसे कर सकते हो कि H पॉजिटिव की जगह अब यहाँ पे OH नेगेटिव डाल दिया, ठीक है। तो वैसे ही OH नेगेटिव का स्क्वायर हो गया, ओ एच नेगेटिव की वैल्यू इतनी आ गई। तो एट 25 डिग्री सेल्सियस हमने क्या देखा कि जो H पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव की कॉन्सेंट्रेशन है वो आपस में इक्वल तो है, वो तो हमें पहले से पता थी, बट वो किसके इक्वल है, one into ten raise to the power minus seven. तो आपको यहाँ से क्या क्या चीज़ें सीखने को मिली। फर्स्ट ये कि जो Ionic Product Of Water है, आयनाइजेशन कांस्टेंट ऑफ वाटर है, वो इक्वल होता है दोनों की कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट मल्टीप्लाई करना होता है। And at particular temperature 25 degree Celsius जो कि रूम टेम्परेचर होता है उस पर होती है वैल्यू इतनी। एंड ये क्या है, 25 डिग्री सेल्सियस पे दोनों इक्वल होती है कॉन्सेंट्रेशन और वो भी दोनों की वैल्यू इतनी हो जाती है, ठीक है। तो self Ionization Autoionization यही था कि जो खुद ही अपनी आयनाइजेशन करवाने में कैपेबल होते हैं, ठीक है। Thank you so much.